Hello friend, welcome back to DNS YouTube channel. तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों उनके लिए जो BBA और BCA की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो डेडिकेटेड होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और साथ ही साथ एमसीक्यू क्वेश्चन ऐसे टॉपिक के जो कि BBA और BCA में पूछे गए हैं, और साथ ही साथ एमसीक्यू ऐसा मैंने लाया है दोस्तों जिससे कि आपका बहुत सारा टॉपिक कवर होने वाला है। तो आइए बिना देर किए चलते हैं क्वेश्चन पे। इससे पहले दोस्तों क्वेश्चन पे मैं चलूँ, कुछ चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसी वीडियो में। देखिए, अगर आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप DNS Educare app download कर लीजिएगा। क्या डाउनलोड कर लीजिएगा? DNS Educare app download कर लीजिएगा Playstore से, और वहाँ पर फ्री स्टडी मटेरियल के सेक्शन में, ठीक है, फ्री स्टडी मटेरियल के सेक्शन में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट इसका पीडीएफ आपको अवेलेबल होगा। वहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे जाकर पीडीएफ और सारा आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं इसके एमसीक्यू और पीवाईक्यू का, ठीक है। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहे और साथ ही साथ जो दूसरे वीडियोस हैं वो भी आपको मिलते रहे टाइम पर। तो बेल आइकॉन दबा लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। और पहला क्वेश्चन जैसा कि आप जानते हैं ये लेक्चर नंबर फोर है computer का। दोस्तों अगर आपने तीन लेक्चर मैंने नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, उसको एक बार आप देख लेंगे, ठीक है, क्योंकि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग एक दो तीन तीन वीडियो मैंने कराए हैं उससे आपको हो जाएगी। फिर चौथे वीडियो पर हम लोग आने वाले हैं और ये चौथा वीडियो आपके सामने पहले क्वेश्चन देखेंगे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये है दोस्तों, what is the permanent memory of computer called, यानी computer की अस्थायी स्मृति को क्या कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि computer मेमोरी में सीएम लिख देता हूं मैं, वो एक प्राइमरी मेमोरी होता है, ठीक है, और एक सेकेंडरी मेमोरी होता है, ठीक है, एक सेकेंडरी मेमोरी होता है, ठीक है ना। प्राइमरी मेमोरी में आप जानते हैं रैम रोम ये सब आते हैं और सेकेंडरी मेमोरी में आपके हार्ड डिस्क कॉम्पैक्ट डिस्क ये सब आपके आते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर हम प्राइमरी मेमोरी में देखें तो एक होता है आपका रोम, क्या होता है भाई, रोम, ठीक है, रोम, जिसको हम रीड ओनली मेमोरी भी कहते हैं, ठीक है, क्या होता है रोम, जिसको हम रीड ओनली मेमोरी भी कहते हैं। दोस्तों रोम को हम ना चेंज नहीं कर सकते, ये स्टैटिक होता है। क्या होता है, स्टैटिक होता है, ठीक है, जितना लगा होता है सिस्टम में computer में उतना ही होता है, इसलिए ये स्टैटिक होता है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, इसको परमानेंट बोलते हैं। क्या भाई बोलते हैं, परमा परमानेंट मेमोरी हम लोग इसको बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा option number B. Correct answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
अब देखिए रैम जो होता है, देखिए इसको रीड ओनली, रीड ओनली का मतलब सिर्फ इसको रीड कर सकते हैं, रीड ओनली मेमोरी है। जबकि रैम जो होता है दोस्तों उसको हम एक्सपेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, इसलिए ये परमानेंट मेमोरी नहीं होता है, ठीक है ना। रैम को हम चेंज भी कर सकते हैं, घटा बढ़ा सकते हैं, तो इसलिए ये एक क्या होता है, परमानेंट मेमोरी नहीं होता है रैम। जबकि रोम हमारा क्या होता है, एक अस्थायी स्मृति यानी परमानेंट मेमोरी होता है computer का, ठीक है। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है दूसरा नंबर क्वेश्चन, ध्यान देंगे, और ये क्वेश्चन है which was the first computer language developed, पहली computer भाषा कौन सी विकसित की गई थी। 1955-60 के आसपास की बात है, जब 1955 या 60, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन के आसपास की बात है, अगर एग्जैक्ट अगर बात किया जाए तो। पहली computer भाषा जो विकसित की गई थी दोस्तों, वो आपके सामने ऑप्शन है, वो उसमें से कौन सी की गई थी ये बता रहा है। कोबॉल की गई थी, है ना, फोर्ट्रॉन की गई थी, बेसिक की गई थी या पास्कल की गई थी, इसका आंसर आप बताएंगे। और साथ ही साथ आप जब क्वेश्चन आप देख रहे हैं, मैं जान रहा हूं आप क्वेश्चन जब देख रहे हैं तो इसमें आपको पहले पॉज करना है क्वेश्चन को और फिर ट्राई करना है खुद से और देखना है कि आपका लेवल अभी क्या है, आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, खुद से अटेम्प्ट करना है पहले, ठीक है। उसके बाद जो है मेरा आंसर आपको देखना है। तो अगर हम पहले computer लैंग्वेज की बात करें जो डेवलप की गई थी, वो की गई थी फोर्ट्रान, ठीक है। वो कौन सी की गई थी, फोर्ट्रान की गई थी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, फोर्ट्रान की गई थी। ध्यान रखेंगे फॉर ट्रांसलेशन, इसका फुल फॉर्म होता है फॉर ट्रांसलेशन, ठीक है। और बेसिक जो है बाद में की गई थी इसके, तो सबसे पहला जो है वो फोर्ट्रान की गई थी लैंग्वेज, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। चलिएगा तो दोस्तों जो अगला क्वेश्चन आपके सामने है वो है आईसी चिप जो computer में यूज होता है वो किसका बना होता है। यानी आपसे पूछा गया है कि computer में प्रयुक्त जो आईसी चिप होता है जिसका इन्वेंटर माना जाता है कि जे एस किल्बी ने किया था। आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट में ध्यान रखेंगे, इंटीग्रेटेड सर्किट जो है वो चिप होता है, इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप होता है आईसी चिप। इसका आविष्कार किसने किया था, अभी मैंने बताया था जे एस किल्बी ने किया था, लेकिन इसमें पूछा गया है कि भाई वो किसका बना होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछना चाह रहा है ना। The IC chip is use in a computer is made of, किस चीज से बना है, तो आप जानते हैं ये बना होता है सिलिकॉन का। किसका, सिलिकॉन का। तो correct answer option number D हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखिए जर्मेनियम और सिलिकॉन दोनों का बनता है, तो जर्मेनियम अगर ऑप्शन में दे तो भी आप उसको सही कर देंगे, ठीक है। मान लीजिए अगर सिलिकॉन नहीं दिया है तो जर्मेनियम भी अब बनता है, जर्मेनियम का भी बना बनाते हैं यूज करके, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी। <clears throat> अब देखिए अगले क्वेश्चन पर, चौथा क्वेश्चन ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है who created the first computer. पहला computer दोस्तों किसने बनाया था? और ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है, ये पीवाईक्यू में पूछा गया क्वेश्चन है। दरअसल ये पूछना आपसे चाहता है कि फादर Of Computer यानी computer का जनक किसे कहते हैं, क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहला computer बनाया था और ये सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है दोस्तों। इसका आंसर क्या होगा? चार्ल्स बेबेज। क्या होगा? चार्ल्स बेबेज होगा। करेक्ट आंसर है option number C, Charles Babbage ने पहला computer बनाया था, फर्स्ट computer. ठीक है, चलिए अगला, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है पांचवा क्वेश्चन, बड़ा ही शानदार जबरदस्त बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन है which one of the following laser types is used in laser printer, यानी लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रयुक्त तो होता है, ये दोस्तों आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे लेजर प्रिंटर में सेमीकंडक्टर लेजर का यूज होता है, तो करेक्ट आंसर होगा option number B. Option number B will be the correct answer. ठीक है ना, तो सेमीकंडक्टर लेजर का प्रयोग किया जाता है। तो अब हम अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाँ तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं <clears throat> तो दोस्तों इसमें आपको अगर आप दोस्तों सी यू टी यू जी या पीजी या इसके साथ साथ दोस्तों स्टेट लेवल यूनिवर्सिटी की तैयारी करना चाहते हैं, फुल फ्लेज तैयारी करना चाहते हैं, सीक्वेंस से तैयारी करना चाहते हैं, एकदम डेडिकेटेड तैयारी करना चाहते हैं बिना किसी रोक रुकावट के, जिससे कि हम आपके लिए रिसर्च करेंगे, हम आपके लिए क्वेश्चन लाएंगे, हम आपके लिए पीवाईक्यू लाएंगे, हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट कराएंगे और इसके साथ साथ दोस्तों बहुत सारे फीचर्स आपके लिए लेकर आया है DNS. तो सारे चीज़ यहाँ पे दिए गए हैं आपको। अगर महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी, lucknow University, उदय प्रताप कॉलेज या टीडी कॉलेज, जिसमें कि बीबीए BCA अगर ऑफर है कोर्स, तो आप हमारे साथ जुड़ करके इस कोर्स का तैयारी कर सकते हैं। 6387986764 पे कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, इस पे इसकी पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी। तो दोस्तों बीबीए BCA के अलावा भी बहुत सारे कोर्स हमारे साथ रन कर रहे हैं, हमारे एप्लीकेशन पर रन कर रहे हैं। अगर कोई भी ऑनलाइन प्रिपरेशन आप करना चाहते हैं किसी भी कोर्स का, तो दोस्तों आप दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए हमारे सारे कोर्स के फीचर्स आप यहाँ देख पा रहे होंगे। इसमें आपको online video lectures, class notes, chapter wise practice set, chapter wise online test, full length test series, PYQ detail solution जो कि मैं एक करा भी रहा हूँ आपको, स्पेशल मेंटरशिप प्रोग्राम भी आपको दिया जाएगा। चलिए अब हम क्वेश्चन पे आ जाते हैं। <clears throat> देखिए क्वेश्चन अब आपके सामने आ चुका है, ये है छठवां number question. What is the DBMS used to create a computer application? Computer application को बनाने के लिए एक DBMS का प्रयोग किया जाता है। ये किसमें, ध्यान किसको कहते हैं ये आपसे पूछा गया है, यानी आपको इसका फुल फॉर्म बताना है DBMS, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें फुल फॉर्म आपसे पूछा है। तो DBMS का दोस्तों फुल फॉर्म होता है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए में। करेक्ट आंसर है option number A will be the correct answer. ठीक है, database management system is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Which of the following represents error in computer data, निम्न में से कौन computer आंकड़ों की त्रुटियां प्रदर्शित करता है। देखिए कभी भी computer में कोई त्रुटि आती है, कोई एरर आता है, तो इसको बग से दर्शाते हैं। किससे? बग से दर्शाते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। कोई भी एरर आ जाता है जब computer में तो दरअसल बग से इसको डिनोट किया जाता है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, बग होगा। इस बात को ध्यान रखेंगे। कोई भी एरर आता है तो किससे डिनोट करते हैं, बग से। बार बार रिवीजन करेंगे तो आपको चीजें याद हो जाएंगी। अब हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आठवां, एनिएक वॉज, यानी एनिएक क्या था आपको ये बताना है, ठीक है ना। एनिएक क्या था ये आपको बताना है। चलिएगा, तो एनिएक दोस्तों क्या था, देखिए आप बताएंगे ये एनिएक क्या था। इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल आपके साथ इंटीग्रेटर, और ये था आपका computer एंड computer, ठीक है ना, एंड computer. तो यानी ये एक इलेक्ट्रॉनिक computer था, इस बात को ध्यान रखेंगे तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, है ना। करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C will be the correct answer, ठीक है। Electronic numerical integrator and computer, ये इसका फुल फॉर्म होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे तो करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C will be the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने दोस्तों। अगर आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार जरूर सब्सक्राइब करेंगे, और इसके साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के भी बहुत सारे वीडियो आते हैं तो आप उससे अवेयर रहेंगे अगर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो। तो देखिए नौवें क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये है एम एस वर्ड यूज्ड, यानी एम एस वर्ड का प्रयोग जो है वो किया जाता है, किस चीज़ के लिए किया जाता है आप जानते हैं। एम एस वर्ड आपका माइक्रोसॉफ्ट जो वर्ड है वो एक प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है जिसको हम प्रोग्राम भी कह देते हैं। तो इस प्रोग्राम का यानी सॉफ्टवेयर का यूज हम कहाँ करते हैं, किस प्रकार करते हैं। देखिए एम एस वर्ड का यूज आप जानते हैं कि हम भाई क्या करते हैं, उसको टेम्पलेट बनाने के लिए प्रयोग करते हैं, या मान लीजिए कि किसी चीज़ का हमको मान लीजिए कि हमें होमवर्क देना है, है ना, कोई चीज़ हाईलाइट करना है या लेटर बनाना है, तो बहुत सारी चीज़ों को हम इस पे बनाते हैं, एम एस वर्ड पे बनाते हैं, है ना। तो यानी मॉडिफिकेशन पैराग्राफ या पैराग्राफ कुछ लिखना उखना पड़ता है, पद्यांश डेटा संशोधन के लिए भी हम इसका यूज करते हैं। यानी अगर देखा जाए तो एम एस वर्ड का इस्तेमाल हम फॉर पैराग्राफ होमवर्क वगैरह हम हमें देना अगर रहेगा तो हम इसी से बना करके होमवर्क देंगे, है ना। पीडीएफ जो आपको देते हैं यहीं से बना के एम एस वर्ड से भी हम बना के दे सकते हैं। तो हमारा सी हो जाएगा correct answer. For paragraph data modification हम एम एस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इमेज इमेज नहीं करते हैं हम, पैराग्राफ डेटा मॉडिफिकेशन करते हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल का तो एक्सेल में करते हैं, एम एस एक्सेल में आप आमतौर पे जानते भी होंगे इसको। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और ये है दसवां क्वेश्चन।
Nowadays the most commonly used input device. देखिए आप जानते हैं डिवाइस में आप जानते हैं कि एक आउटपुट डिवाइस होता है कि इनपुट डिवाइस होता है। इनपुट डिवाइस वो होता है जिससे इंफॉर्मेशन को हम computer के अंदर इनपुट कराते हैं यानी डालते हैं, ठीक है। इंफॉर्मेशन जाता है और फिर बाद में हमें वो प्रोग्राम जो है क्या देता है, आउटपुट देता है, मतलब हमें एक आउटपुट देता है, रिजल्ट देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूछा है कि आजकल कौन सा ऐसा इनपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग बहुत ज़्यादा होने लगा है, तो दोस्तों ये है माउस। माउस जो है एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है और इसका प्रयोग आज सबसे ज़्यादा बढ़ चुका है। इंगलबर्ट, ठीक है ना, इंगलबर्ट ने, इंगलबर्ट, डगलस इंगलबर्ट, अगर पूरा नाम लिखे तो क्या डगलस, क्या भाई नाम होगा, डगलस इंगलबर्ट ने दरअसल माउस को बनाया था, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है ना। <clears throat> चलिएगा अब आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not a computer network, यानी कौन सा इनमें से computer नेटवर्क नहीं है। तो देखिए ध्यान से, नहीं पूछा है, ध्यान रखिएगा, कभी-कभी नहीं आप नहीं देखते तो गलत हो जाता है। यहाँ नॉट पूछा है, देखिए नॉट है ना, नॉट अ computer नेटवर्क। तो वाइड एरिया नेटवर्क यानी डब्ल्यू ए एन, बिल्कुल बड़े नेटवर्क, वाइड एरिया दूर तक नेटवर्क को जोड़ने के लिए इंटरनेट में आपस में वाइड एरिया नेटवर्क का यूज होता है, तो बिल्कुल ये है computer, लेकिन हमें नॉट बताना, नहीं, जो नहीं होगा वही आंसर हमारा होगा। लोकल एरिया नेटवर्क, ये भी हमारा एक computer का नेटवर्क का एक प्रकार है। मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये भी हमारा एक computer का नेटवर्क का प्रकार है, लेकिन पर्सनल नेटवर्क कोई नहीं होता, तो करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा। बी क्या हो जाएगा, बी हमारा क्या हो जाएगा भाई, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक, ठीक है ना। पर्सनल नेटवर्क हमारा कोई भी computer का नेटवर्क नहीं होता, कोई computer का नेटवर्क नहीं होता पर्सनल computer. चलिएगा, मेट्रो शहरों को जोड़ने के लिए मैन का प्रयोग करते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। चलिए बारहवें क्वेश्चन पे आ जाते हैं। परम, जैसा कि आप जानते हैं पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया भी था, अगर पिछला वीडियो आपने नहीं देखा तो एक बार जाके जरूर देखिएगा। मैंने बताया था कि परम जो है वो पुणे की एक संस्था है सीडैक, है ना, वो एक इंस्टीट्यूट है computer के क्षेत्र में बहुत ही मशहूर इंस्टीट्यूट है। तो उसी ने एक परम नाम का सुपर computer बनाया था। क्या बनाया था? Super computer. इसमें यही पूछा गया है कि भाई ये परम है क्या, तो परम क्या है, एक सुपर computer है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा option number A. Correct answer क्या होगा हमारा, option number A will be the correct answer, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे, ये है तेरहवां। Computer virus is only one type of software which mainly destroys. Computer virus केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतः नष्ट करते हैं। तो भाई किस चीज़ को नष्ट करते हैं, डेटा को, प्रोग्राम को, इक्विपमेंट को या हार्डवेयर को। तो अगर बात करें दोस्तों, जो वायरस होते हैं आमतौर पे, ये वो वाले वायरस नहीं है जो कोरोना वायरस नहीं है, ये जो वायरस है ना वो कोरोना वायरस नहीं है। हाँ वैसे तो मैं कोरोना वायरस को बहुत ही खतरनाक नाम देता हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं वायरस की बात नहीं कर रहा हूँ। तो देखिए इसका ध्यान से समझेंगे, वायरस जो computer का होता है वो दरअसल प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है, तो इसलिए बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई भी प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है। computer वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतः नष्ट करते हैं प्रोग्राम को, ठीक है ना, प्रोग्राम को नष्ट करते हैं। अच्छा ये बात ध्यान रखेंगे, प्रोग्राम को नष्ट करते हैं, ठीक है ना। हम्म चलिएगा इसको ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ये है आपके सामने चौदहवां क्वेश्चन। देखिए, Windows in computer is a type of, computer में विंडोज एक प्रकार है, किसका प्रकार है भाई, सॉफ्टवेयर का, हार्डवेयर का, या बोथ, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों computer में विंडो की अगर हम बात करें, विंडो, तो ये दरअसल एक सॉफ्टवेयर का प्रकार है। ये क्या है, सॉफ्टवेयर का एक प्रकार है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, dot matrix is a type of, यानी डॉट मैट्रिक्स आपसे पूछा गया है कि किसका एक प्रकार है, आपके सामने क्वेश्चन पूछ रहा है। तो अगर दोस्तों डॉट मैट्रिक्स की बात करें तो देखिए कई प्रकार के ना प्रिंटर आजकल आ, आ चुके हैं मार्केट में। जो प्रिंटर आ चुके हैं आजकल, लेजर प्रिंटर आप जानते होंगे, डॉट मैट्रिक्स भी एक प्रकार का प्रिंटर होता है। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ना हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्रिंटर का एक प्रकार है डॉट मैट्रिक्स, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, देखिए टाइम बड़ा कीमती है इसलिए थोड़ा मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूं, तो थोड़ा सा हम लोग जबरदस्त तरीके से करेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है, C D ROM is a, C D ROM एक है, क्या है भाई? देखिए पहले सी डी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क और आर ओ एम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। क्या होता है? Compact disc read only memory, ठीक है ना। तो ये क्या है एक, आप जानते हैं ये दरअसल एक भाई, चलिए हाँ इसका आंसर ना मैं कमेंट में आपसे पूछूंगा, क्योंकि यही ये जो है क्वेश्चन आया हुआ है और ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है। मैं चाहता हूँ इसका जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। कहाँ पे देंगे? कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में। ये चारों ऑप्शन देख लीजिए, ये चारों ऑप्शन एग्जाम में आए थे, वही मैंने आपके ऑप्शन सामने रख दिए हैं। तो इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कि सीडी रोम जो है वो क्या है, ठीक है। देख लीजिए एक बार ऑप्शन को। अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्रहवां number question, what is Google. देखिए पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि गूगल हो याहू हो, एमएसएन हो, इन सब की हम जब बात करते हैं तो दरअसल ये सारे क्या हैं, ये सारे सर्च इंजन हैं। अगर कोई भी वेबसाइट हमें खोलनी होती है तो हम इन सर्च इंजन के ऊपर जाते हैं और जो भी वेबसाइट खोलनी होती है हम उसके ऊपर सर्च करते हैं और वो वेबसाइट हमारे सामने खुलकर आ जाती है, कई हज़ार रिजल्ट शो होते हो जाते हैं। तो वो दरअसल होते हैं क्या, वो होते हैं हमारे भाई सर्च इंजन। तो ये क्या है, हमारे सर्च इंजन है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ब्राउजर में आप जानते हैं बहुत सारे ब्राउजर होते हैं, जैसे कि मान लीजिए मोजिला फायरफॉक्स। मोजिला फायरफॉक्स जो है वो आपका क्या है, वो आपका एक ब्राउजर है। मोजिला फायरफॉक्स जो है ये आपका एक ब्राउजर है। इंटरनेट एक्सप्लोरर जिसको आई ई बोल देते हैं, ये भी आपका एक ब्राउजर है। क्रोम, गूगल क्रोम ना, गूगल क्रोम भी एक प्रकार का ब्राउजर है, है ना। ये सारे ब्राउजर हैं, ठीक है। ओपेरा, ओपेरा क्या है, ओपेरा भी एक प्रकार का ब्राउजर है, है ना। माइक्रोसॉफ्ट एज, माइक्रोसॉफ्ट एज ये भी एक क्या है भाई, ये भी एक ब्राउजर है, ठीक है ना। ये सारे ब्राउजर के नाम हैं, ध्यान रखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये ब्राउजर है जिनका यूज हम जो है इंटरनेट को चलाने के लिए करते हैं, ठीक है, ब्राउज करने के लिए करते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम तो आप जानते हैं, माइक्रोसॉफ्ट जो है, ये सब बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा मोबाइल में एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है एंड्रॉयड, है ना, एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ओएस एंड्रॉयड, एक होता है आपका एप्पल का होता है आईओएस, ठीक है ना, आईओएस। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, इसको हम ध्यान से समझेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। उम्मीद है पिछले क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया था, एक बार चेक कर लेता हूँ। हाँ ठीक है, सर्च इंजन, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपके सामने अट्ठारवां, First generation computers were used. प्रथम पीढ़ी के जो computer बनाए गए थे उनका प्रयोग हम जो है किस, किसका, किसमें उसका मतलब प्रथम पीढ़ी के जो computer थे उसमें हम किसका प्रयोग करते थे जिससे कि वो बना था। पहले जब computer आया था दोस्तों तो बहुत बड़ा बड़ा घर, इतना बड़ा बड़ा computer होता था, है ना, बहुत बड़े बड़े computer होते थे और उनके मेमोरी भी बहुत बड़े बड़े होते थे। तो पहले पीढ़ी के जो computer थे यानी फर्स्ट जनरेशन के जो computer थे वो वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल करके बनाए गए थे, बड़े बड़े वॉल्व उसमें लगे हुए थे। तो कहीं कहीं वॉल्व भी ऑप्शन दे देता है, लेकिन वैक्यूम ट्यूब अगर दिया है तो हमारा आंसर हो जाएगा वैक्यूम ट्यूब। क्या हो जाएगा भाई, वैक्यूम ट्यूब, ध्यान रखेंगे। अच्छा ये बताइए, हम मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछ रहा हूं इसमें। पहला क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर का प्रयोग किस पीढ़ी के computer में किया गया था? ट्रांजिस्टर का प्रयोग किस पीढ़ी के computer में किया गया था? एक क्वेश्चन तो मैं ये पूछ रहा हूं आपसे। दूसरा क्वेश्चन, किस पीढ़ी में ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर का प्रयोग, ट्रांजिस्टर का प्रयोग किस पीढ़ी में किया गया था, किस जनरेशन में, है ना, किस जनरेशन में जनरेशन में किया गया था, किया गया था, ठीक है। पहला क्वेश्चन। और क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, मैं आपसे पूछूंगा इसी में से एक क्वेश्चन और। हाँ, very large, very large scale integrated circuit जो था उसका इस्तेमाल, वी एल एस आई का इस्तेमाल किस पीढ़ी के computer में किया गया? किस पीढ़ी का मतलब जनरेशन, किस जनरेशन में किया गया, ठीक है। इस दोनों का आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में देंगे, दोनों का, ठीक है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला देखिए, अगला है बीसवां question, which part is the brain of the computer. ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, आप सभी जानते हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम सीपीयू भी कहते हैं, इसके अंदर भाई बहुत सारी चीजें होती है, मदरबोर्ड होता है, है ना। ये सारे क्या है, ये हमारे सीपीयू का, सीपीयू क्या है भाई, हमारा computer का ब्रेन भी कहा जाता है ये, इसीलिए तो पूछा गया है कि ब्रेन ऑफ द computer किसे कहते हैं, तो सीपीयू को कहते हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देखिए सीपीयू के अंदर A L U, arithmetic logical unit, arithmetic logic unit होता है, और ए यू, ठीक है, सी यू होता है, ठीक है, control unit, C U control unit होता है। इन दोनों को मिलाकर सीपीयू बहुत बड़ा एक बनता है, जिसको हम ब्रेन ऑफ द computer कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपके सामने क्वेश्चन, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैंने पूछा है आपसे एमसीक्यू का, और दो क्वेश्चन मैंने पिछले, पिछले वाले क्वेश्चन में पूछा है उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन में। देखिए उन्नीसवें, इसका आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर देंगे, ठीक है। मैं वेट करूंगा और मैं जो भी सही आंसर देगा मैं उसके ऊपर हार्ट भी दे दूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू ऑल।